बरेली में थाना बारादरी के महला हाजिया पोरवाड नमर 15 से रिहाना पतनी आबिद हुसेन जिनका चुनाव निशान तराजू है और वे निर्दलिय चुनाव लड़ रही है प्रत्याशी रिहाना पती आबिद हुसेन ने आज जन संपर्क रेली निकाली जिसमें जनता का समर्थन देखकर रेहाना पती आबिद हुसेन गदगद हो गए हजियापुर वासियों ने फूल मालाएं पहना कर प्रत्याशी रहाना का सोड़दार स्वागत किया और भारी मतों से जीत का भरुसा दिलाया बतातें चलें कि थाना बारादरी के महला हजियापुर वार्ड नंबर 15 में आज रैली निकाली जिसमें जनता ने बढ़ चल कर हिस्सा लिया और उने जीत का आशिरवाद दिया और उनका मनूबल बढ़ाया हजिया पुरवासियों ने बताया कि आपने समाज का काफी काम किया है इसलिए जनता आपके साथ है फरुखबाद सदर से नगरपाल का अध्यक्षिपद के लिए बहुजन समाजवादी पार्टी की साफ चवी की महिला प्रत्याशी वपूर्व चियर में बचसला अगरवाल ने अपने समर्थकों के साथ गुम्टी नमबर एक ने चौरासी सिटी पबलिक स्कूल गली सहित शहर के कई गलियों में भ्रमर किया शहर के कई महलों में जाकर चुनावी जन्संपर्क कर चुनावचिन हाथी के लिए वोट मागे जन्ता ने अगरवाल का समर्थन करते हुए फूल मालाओं से स्वागत किया बड़े बुजर्गों ने माला पहना कर अगरवाल जी का स्वागत किया और वोटरों ने कहा कि पिछली बार की तरह इस बार भी आप ही नगरपालिका की कुर्सी पर बैठेंगी आप लोग काफी समाथ से वी कारे करते हैं जैसे कि गरीबों के लिए भोजना ले खुलवाना गरीब बेटियों की शादी करवाना ऐसे गरीबों के लिए कई तरह से सहियों किये जिस्से की जन्ता आप से खुश है अगरवाल जी का जनता ने अपार भीड के साथ हाथ उठा कर वोट पर सपोर्ट देने को कहा पर रुखबाद नगरपाल का परिश्यद से करमठ जुझारू सिक्षेत इमानदार समाजवादी पार्टी की महिला प्रत्याशी वापूर्व विधायक विजय सिंग की पुत्रवधू ने अपने समर्थकों के साथ ठंडी सडक रेलवे रोड रेलवे स्टेशन होते हुए चौक लोहाई रोड पर चुनाव चिन्ह साइकल के लिए वोट मागे वोटरों ने जगह जगह समाजवादी पार्टी प्रत्याशी एकता सिंग का फूल मालाओं से जोरदार स्वागत करते हुए समर्थन किया वोटरों ने कहा कि नगरपालिका में परिवर्तन लाना है और इस बार एकता सिंग को अध्याक्ष बनाना है इसी के साथ एकता सिंग जिन्दाबाद समाजवादी पार्टी जिन्दाबाद के नारे समर्थकों ने लगाए वही चौक पर पगड़ी पहना कर एक तासिंग का जोरदार स्वागत किया गया फरुखबाद नगर पालिका परिश्यद अध्यक शिपद से कौंग्रेस प्रत्याशी मुंताज बेगम ने अपने समर्थकों के साथ बजरिया, बड़ा, खेल, दिलावर, जंग, पलरिया, पला, असगर, रोड, सहित, शहर के कई महलों में भ्रमर कर घर घर जाकर वोटरों से चुनाव चिन्ह हाथ के पंजे के लिए वोट मांगी और कहा कि एक बार अपनी बहन को जिताना है अगर आप लोगों ने मुझे मौका दिया तो नगर पालिका द्वारा जो भी सुवधाय मिलेंगी वे ने शुलक सभी को दी जाएंगी मिरश्टा चार से बचना है तो एक बार पंजे का साथ देना होगा वहीं उनके पती शाकिर अली मंसूरी ने भी सभी वोटरों से हाथ जोड कर खुलकर समर्थन करने के लिए अपील करते हुए कहा कि इस बार परिवर्थन करिये जिसे विकास की गंगा बहेगी लोगों ने अध्यक शुपद के प्रत्याशी मुम्ताज बेगम का फूल मालाओं से जोरदार सुआगत किया ग्राम पंचायत बांस खेड़ी में आयुजित किया गया मीडिया प्रभारी लियाका दली ने बताया कि मोखे अतिती पूर्वविधायक श्री कैलाश मीडा रही पूर्वविधायक ने कहा कि आज पूरे देश में महगाई चरम पर है जैसे गैस, पैट्रोल, डीजल, खाने की दाल, चीनी, खादे सामगरी, आदी सभी पर महगाई बढ़ी हुई है जिससे आमजन गरी परिवार को जीवन यापन करना मुश्किल हो रहा है राजस्थान सरकान ने महगाई राहत कैम्प का तोफ़ा दे कर महगाई की मार को कम किया है जिससे पूरे राजस्थान में गरीबों के चेहरों पर खुशी देखी जा सकती है एवं बास खेड़ी के कारीकरताओं ने पूर्व विधायक कैलाश मीना जी का 51 किलो के हार से भवे स्वागत किया इस मौके पर मेडिया प्रभारी लियागत अली, फकीर खां, जनपद जगमाल खां, जनपद फेलू खां, बारह गाउं सदर अनीस खां, जिला सजव चंदरभान सिंग, दयाराम सरपंच बालचंद लोधा, गोविंद टेलर, सुरेश एरवाल मौजूद रहे केंप में पंजियन गैस सिलेंडर के चार सो एकत्थर, घरेलू बिजली, सो यूनिट फ्री, दो सो उनिस, निशुलक क्रिशी, बिजली, दो हजार के पचास, अनुपूर्णा फूर्ड पैगेट के एक हजार एक सो चेबतर, नरेगा ग्रामीर योजना, गैरंटी योजना क 849 सामाजिक सुरक्षा पैंसिन के 652 मुक्यमंत्री कामधेनु योजना के 1000 चिरंजीवी सुआस थे, योजना के 1260 चिरंजीवी दुर्गटना भीमा योजना के 1260 पंजियन हुए काजगन जनपत के पतेयाली कजबा के मुखला कट्रा मदारी खान, चौक में भारतिय जनता पार्टी की प्रत्याशी कंचन शाक्य के पक्ष में मुस्लिम मतदाताओं को रिजहाने के लिए एक चुनावी सभा का आयोजन हुआ कारिकरम के अधिक्ष्टा हाजी रसूल एहमद ने की और संचालन हाजी यूनिस अली मनसूरी द्वारा किया गया कारिकरम के मुख्य अतिथी के रूप में चुनावी सभा को संबोदित करने के लिए भारतिय जनता पार्टी से अल्प संख्यक आयोग उत्तर प्रदेश दरजा प्राप्त राज्यमंतरी असफाक सैफे पहुँचे जहां उन्होंने चुनावी सभा को संबोदित किया चुनावी सभा में मुस्लिम समाज के सैंक्रों लोग शामिल रहे मुस्लिम समाज के लोगों ने मुख्य अतिथी का फूल मालाओ एवं सम्मान का प्रतीक चिन्ह शौल उढ़ा कर सम्मानित किया भाजपा के वरिष्ट नेता सिक्षाविद प्रोफेसर नीरज किशोर मिश्रानी सभा में मुझूद मुस्लिम समाज के लोगों का आभार जताया इसी दोरान मुख्य अतिथी अस्वाक सैफी ने भाजपा प्रतियाशी कंचन शाक्य के पक्ष में अपने समाज के लोगों से मतदान करने की अपील की किसी के साथ बिना भेदवाव के मुस्लिम समाज हो चा कोई भी समाज हो सभी भारतियाशी के साथ है मैं प्रिदेश भरे मं गूम रहे हैं रत्याशियों को जिताने के लिए तके मुस्लिम समाज का क्या दोख देखने के मिला ना भी सम Ride C कोटा जिले की सांगोद पंचायद समिती की सोमवार को ही साधारण बैठक में सरपंच संग विभिन मांगो को लेकर पंचायद समिती सांगोद की साधारण बैठक का बहिशकार किया वबहिशकार के बाद सरपंच संग अध्यक्ष सुरेश कुमार महता महामंतरी अमरित कुमार सरपंच सुशीला कमर के नेतरत में सांगोध प्रधान जैविर सिंग जी को ग्यापन दिया ग्यापन देने वालों में सरपंचों के साथ पंचायत समेती सदस्य जिला परिशद सदस्य महावीर सिंग खरक नाखेडी साथ रहे लखिंपूर खीरी पलिया से गौरी फंटा जाने वाली प्राइवेट यूनियन की बसने कर रही बियमों का उलंगन आपको बता दें कि पलिया से गौरी फंटा जाने वाली प्राइवेट बसों में चमता से अधिक लोगों को बिठा कर मौत की दावत दी जा रही है प्राइवेट बसों के मालिक रुपेओं के लालच में लोगों की जिंदगी को दाउं पर लगा रहे हैं ये सब देखते हुए भी पुलिस और प्रशासन के लोग कोई कार्यवाही नहीं कर रहे हैं जिससे लगता है कि पुलिस और प्रशासन के लोग किसी बड़े हादसे के इंतिजार में बैठे हुए हैं राजिस्थान नागोर जुले के भाकरोद सड़क मार्ग पर बीती रात को दरदनाख सड़क हादसा हुआ दुरगटना में बोलेरो कैमपर में बैठे पांच से तीक जनों की मौके पर ही दरदनाख मौत हो गए वहीं दो जन गंभी रूप से घायल हो गए एको हाई उपचार के लिए नागोर रेफर किया गया म्रतक दो मुदियार वा एक गोवा का है सूचना के बाद खीमसर पुलिस मौके पर पहुँच कर म्रतकों के शब को खीमसर की मोर्चरी में रखवाया क्रिश्न कुमार यादावार पीएस प्रोफेसर ने बताया कि आठ मई को 11.40 पर सूचना मिली कि नैशनल हाईवे पर भाकरोद सडक मार्ग पर हाथसा हुआ पुलिस मौके पर पहुचकर म्रतकों के शब को कबजे में लेकर खीमसर की मोर्चरी में रखवाया वर्ट को और दो को एक नागो रिप गयता एक को इधिर है तिनों के मोठ दिक्वाच उसका नाम यह तो नारेंडाम और दूसरा था मुंद्यार के दू थे उसका नाम इता सुकरम लवार और दूसरा था अपने यह सोनू उनकी मोथ हो गई थे कल दिन अंग रात को साड़ी गयारा बज़े के आज पास हमार पास सूचना आई कि बांग रोध और टांकला के पास एक पेटरों के सामने एक टेलर और यह बोले रोग केमपर के बीच में एक्सिडेंट हुआ है जिसमें तीन लोग मोंदा इस्पोर्ट ही उनकी डेथ हो गई कि मैं कृष्ण कुमार यादो आर्पीस प्रोवेशनर मैं जापता रामचंदर जी एसाई मुकेज जी सभी स्पेक्टर सब लोग मोकेवी तुरंट पहुँचे जो लोग ब्रतक थे उनको हमने खिमिसर मोचरी में पहुचवाया जो घायल थे उनको तुरंथ हमने एक को मना को हमने पहुचवाये जेल है नागोर होस्पिटल और दूसरे को हम लेकर आए कि मिसर होस्पिटल जहां डॉक्टर को द्वारा में तुरंट की लगे उप्चार सुरू किया गया जो अभी स्वस्त हैं और समंधिक परिवारवलों को सूचना दी गई और सुबह इंकी पोस् कर दो